तो अत्यन्त दिब्वितम लीला हुई जब वो अपदेश से दे रहे थे उसमें द्रोपती जी को थोड़ी सी हसी आ गई द्रोपती जब हसी तो उनके हस की और बीस पतामाई जी का चित्ट चला गया बीस पतामाई जी ने का कि बेटी तुम हस क्यों रही हो ता कुछ नहीं मारा च्छमा की दिएगा ये मेरा अज्यान है आप जैसे महापर से जहां अपदेश कर रहे हों मुझ जैसे अलपग्या अलपमती वाली नारी को उपहास्त नहीं करना चाहिए हसना नहीं चाहिए बीस पतामाई जी ने कहा पतामाई जी ने कहा कि द्रोप्ती तुम अलपमती वाली नहीं है तुम कोई सामान्य नारी नहीं हो अभी आपको परच्छ दिया गया था द्रोप्ती कैसी नारी है धर्मम न्याईयम शकर्णम नेरवलीकम शमम महत तो इस प्रकार से साधारन नार नहीं है धर्मम्न्ययम्शक्रण। इतना महान उसमें छे चीजें भी दिमान थी तो भी संपता मैं जी ने कहा कि मुझे बताओं कि आप आहसी क्यों तो दुरुपती ने कहा कि मरा च्मा के जिएगा यह मेरी गलती है आज आपने प्रवचन समात किया इस्त्री धर्मान इस्त्री धर्म पर है कि यत्रे नारी श्तु पूजयनते रमंते तत्र दे उता हो धृत्राश्ट तुम धर्म के साख्षात अवतार हो युदुश्टर जी इसलिए आपके राज़े में ध्यान रखना कि कभी भी नारी का अ अपमानना हो ये दुश्टर जी महारत को ऐसा समझा रहे थे बोले आज आज आप इनकों अपदिश्ट दे रहें कि नारी धर्म का अपमानना हो लेकिन भरी हुई सभा में मैं उसमें मासिक धर्म में थी और उसमें पर मेरा देवर मुझे चोटी पकड़ करके घसीट करके उस सामने एक स्ट्री को बेवस्तर किया जाएगा आप देखेंगे उसको और ध्रत्राइट से कहा कि महराज आप मेरे पिता के समान हैं आप मेरे ससुर हैं मैं मानती हूँ कि आपको आंक्षे दिखाई नहीं पड़ता लेकिन मैं इतना नहीं मानती मुझे मैं जानती हूँ कि आप आंक्षे देखनी सकते लेकिन कांस के द्वारा आप अपनी पुत्री की आवाद तो शुरू सकते हो आपको यह तो सुनाई प्रड़ा होगा कि द्रोपती आपकी रक्षा के लिए आपको पुकार रही है मानाज मेरी इज्जा को इज्जित की आबरू की रक्षा करो इष्ट्री के पास में होता क्या है यह इज्जित क्या चीजिए लग्जा है कि इसलिए का गया यह श्रीशे मुश्प्रतिनाम भवने शुलक्षमी पापात्मनाम कोल दिया मुहदे तुप डी श्रद्दा सताम कोलजनब प्रवस्य लज्ज्ज्ञ ताम-त्रता असम परिपालय देवी विश्व्वंद तो यहां शर्दा सताम, तो इसलिए उने कहा, यासरी स्वेम शुकृतिनाम भावने सुलक्षमी, पापात्म नाम कुल दिया मुढदे सुद्धी, शर्दा सताम कुल जनब प्रहवस लज्जा, जो शर्दावान लोगे हैं, जो सात्तिक पत पर चलने वाले लोगे हैं, उनके घर में, य इसलिए बड़ी सुंद्र बात उन्होंने कहीं, तो आप उसमें कहा गए थी, जब मैं आप से चीतकार करके कह रही थी, कि मैरी रक्षा करो, विस्पतामा जी ने कहा कि बहुत ठीक कहा बेटी दुम, लेकर तुम देख रही हो, मैं सर स्यापर पढ़ाओ, क्यों पढ़ाओ, क्योंकि जैसा खाओगे अन्ह, वैसा बनेगा मन, जैसा पिओगे पानी, और वैसी बोलोगे पानी, तो जैसा अन्ह पानी होता है, वैसी प्रवित्ती हो जाती है, और मैं दुर्योधन की राज में रहा, दुर्योधन का अन पानी मैंने खाया पिया और उसका दूशत प्रुभाव मेरे जीवन में आ गया लेकिन अब अरजोन के तीक्षन तम बाणों के द्वारा मेरा रक्त बह चुका है अब मैं जो जीवत हूँ, अपनी तप्रशा के वल से हूँ, इसलिए आज मैं तपके द्वारा बोल रहा हूँ कि राज धर्मान मोक्ष धर्मान इस्ति धर्मान में बागचा आपते हैं तो इस प्रकार से बीस में प्रतामय जी महराज